Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, मैं फिजिकल एजुकेशन की चैप्टर वाइज सभी एमसीक्यूज क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से मैं History of Physical Education का ये तीसरा पार्ट है। इसमें मैं आज Indian History of Physical Education के बारे में, यानी शारीरिक शिक्षा के भारतीय इतिहास के बारे में बता रही हूँ, जिसमें से इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज हैं। दोस्तों, यदि आप फिजिकल एजुकेशन के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, चाहे वो TGT, PGT, KVS, NVS, LT, Rajasthan, PTI, Haryana, DSSB, कोई भी एग्जाम्स हो, सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज क्वेश्चंस पर बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। और जो मैं सिलेबस के अकॉर्डिंग चैप्टर वाइज इसका प्रैक्टिस करा रही हूँ, उसका भी डेली बेसिस पे प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों, क्वेश्चन है कि किस काल में योगा का जन्म हुआ? जैसा कि आप सबको पता होगा, योगा का जन्म हुआ वैदिक काल में। जैसा कि दोस्तों, भारत में शारीरिक शिक्षा के इतिहास को आठ भागों में बांटा गया है, जैसे कि वेद काल दो हज़ार से एक हज़ार ईसा पूर्व, फिर महाकाव्य काल एक हज़ार से छह सौ ईसा पूर्व, फिर ऐतिहासिक काल छठी शताब्दी ईसा पूर्व, फिर नालंदा काल तीन सौ ईस्वी, फिर राजपूत काल तीन सौ ईस्वी से बारह सौ ईस्वी, फिर मुस्लिम काल बारह सौ से सत्रह सौ पचास ईस्वी, एंड फिर ब्रिटिश काल सत्रह सौ पचास से उन्नीस सौ सैतालीस ईस्वी, एंड फिर स्वतंत्रता के पश्चात शारीरिक शिक्षा का विकास उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद हुआ। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि किस काल में योगा का जन्म हुआ? तो वैदिक काल में। और दोस्तों, वैदिक काल में हुआ क्या था? वैदिक काल में आर्य जाति का वर्णन मिलता है, जो मध्य एशिया से आकर के गंगा सिंधु के मैदान में बसे हुए थे। और इस समय तीरंदाजी, निशानेबाजी, घुड़सवारी, रथ दौड़ में ये सब दृढ़ होते थे। और दोस्तों, योग की उत्पत्ति वेद काल में हुआ और प्राणायाम को धार्मिक क्रियाओं में वेद काल में यानी वैदिक काल में अपनाया जाता था और सूर्य नमस्कार वैदिक काल का अभिन्न अंग था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामायण और महाभारत किस काल में हुए? तो ये सबको पता है, इपिक पीरियड महाकाव्य काल में, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। महाकाव्य काल का समय है 1000 से 600 ईसा पूर्व। एंड नेक्स्ट है कि इपिक यानी कि महाकाव्य काल में विद्यालय को क्या कहा जाता था? तो उस समय विद्यालय को गुरुकुल बोला जाता था, ठीक है। नेक्स्ट है, किस काल में शारीरिक शिक्षा को शारीरिक रूप से स्वस्थ रखने के लिए पढ़ाया जाता था? तो दोस्तों नालंदा काल में पढ़ाया जाता था। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। जैसा कि दोस्तों नालंदा काल में जो इसका समय 300 ईस्वी है और नालंदा शिक्षा का मुख्य केंद्र हुआ करता था और प्राणायाम तथा सूर्य नमस्कार प्रतिदिन नालंदा काल में होता था और पैदल चलना यानी कि यहाँ पे पैदल चलना बहुत ही लोकप्रिय हुआ करता था। योग अभ्यास, अश्वारोहण, कुश्ती सामान्य तौर पर यहाँ पे ज्यादा प्रचलित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस काल के राजाओं ने योग पर प्रतिबंध लगाया है? तो दोस्तों योग पर प्रतिबंध किसने लगाया, किस काल के राजाओं ने? मुस्लिम काल के। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। दोस्तों आपको ध्यान में ये रखना है कि योग का जन्म वैदिक काल में हुआ और योग पर प्रतिबंध जो है मुस्लिम काल में लगाया गया, ये ध्यान में रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम काल में कौन सा राजा चौगान यानी पोलो खेलते समय मर गया था? तो कौन था वह? कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक था जो चौगान यानी पोलो खेलते समय उसकी मृत्यु हुआ था, ठीक है। एंड दोस्तों मुस्लिम काल में एक और था कि कबूतरों को प्रशिक्षित करके संदेशवाहक का कार्य करवाया जाता था, ठीक है। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम काल में कौन सा राजा चौगान यानी पोलो खेलते हुए मर गया था? तो कौन सा वो राजा था? कुतुबुद्दीन ऐबक, जो चौगान यानी पोलो खेलते समय मुस्लिम काल में मर गया था। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाईएमसीए की स्थापना चेन्नई में किसने की थी? तो चेन्नई में वाईएमसीए की स्थापना एच सी बक यानी हेनरी क्रोबक ने 1920 में किया था। और हेनरी को क्रोबैक को भारतीय शारीरिक शिक्षा का पितामह भी कहा जाता है दोस्तों। और वाईएमसीए की स्थापना जो है इन्होंने भारत में 1920 में मद्रास में किया, बट इसका सबसे पहले इंग्लैंड में 6 जून 1844 में लंदन में जॉर्ज विलियम द्वारा इसकी स्थापना किया गया था और अमेरिका में अठारह में स्प्रिंगफील्ड में इसका प्रशिक्षण का शुरुआत हुआ था। जैसा कि दोस्तों वाईएमसीए कॉलेज जो है वह भारत का पहला शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण महाविद्यालय है, ये आप विशेष रूप में ध्यान में रखिएगा। जैसा कि इसका लक्ष्य होता है बॉडी माइंड एंड स्पिरिट, ठीक है। और वाईएमसीए का मोटो है प्रचुर मात्रा में जीवन, यानी द अब्यूडेंट लाइफ, ठीक है, आप इसको ध्यान में रखिएगा। और इसके अंतर्गत बहुत सारे कोर्स डीपीएड, बीपीई, बीपीएड तथा अन्य डिप्लोमा सर्टिफिकेट कोर्स चलाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एचबीपीएम की स्थापना किसने और कब किया था? एचबीपीएम यानी कि हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल, इसकी स्थापना किसने किया था दोस्तों? 1914 में वैद्य ब्रदर द्वारा इसकी स्थापना हुआ था। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ठीक है। 1914 में वैद्य ब्रदर यानी दो वैद्य भाइयों, जिसका नाम अनंत कृष्ण राव वैद्य और अंबादास पंत वैद्य था, इन्हीं दोनों ने मिलकर के अमरावती महाराष्ट्र में 1914 में एचबीपीएम यानी हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल की स्थापना किया। इसका उद्देश्य था कि भारत में देशीय शारीरिक शिक्षा का विकास करना, शारीरिक शिक्षा की गतिविधियों को राष्ट्रीय आंदोलन के साथ जोड़ना और अभ्यास के पारंपरिक पारस्परिक प्रणाली को व्यवस्थित तथा वैज्ञानिक करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एचबीपीएम ने 5 वीक का समर कोर्स युवाओं के लिए किस सन में शुरू किया? यानी जो हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल था उस, उसने, उसने 5 सप्ताह का समर कोर्स युवाओं के लिए किस सन में शुरू किया? तो 1924 में व्यायाम विशारद शुरू किया गया, ठीक है। 1924 में व्यायाम विशारद का प्रमाण पत्र शुरू किया गया, जो एचबीपीएम द्वारा 5 सप्ताह का एक ग्रीष्मकालीन प्रशिक्षण कोर्स पुरुषों व महिलाओं के लिए 1924 में आरंभ किया गया, जिसको उत्तीर्ण करने वाले को व्यायाम विशारद का प्रमाण पत्र दिया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एचबीपीएम ने पहली बार Olympic में व्यायाम का प्रदर्शन कब और कहां किया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसा कि आप सबको पता भी है कि हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल ने अपना पहला Olympic में व्यायाम का प्रदर्शन कब किया था? तो 1936 बर्लिन Olympic में किया था, ठीक है, इसको विशेष रूप में याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लखनऊ क्रिश्चियन कॉलेज की स्थापना कब हुई? तो लखनऊ क्रिश्चियन कॉलेज की स्थापना 1932 में किया गया।
नेक्स्ट है कांदिवली मुंबई में शारीरिक शिक्षण संस्थान की स्थापना कब हुई? तो 1938 में किया गया। नेक्स्ट है एन ए पी ई आर की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना 1946 में हुआ, यानी कि national advisory of physical education and recreation की स्थापना कब हुई? 1946 में। नेक्स्ट है C A B P E R यानी central advisory board of physical education and recreational की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुआ 1950 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ए आई सी एस यानी all India council of sports यानी कि अखिल भारतीय खेल कूद परिषद की स्थापना कब की गई? इसकी स्थापना किया गया था उन्नीस सौ चौवन में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ए आई सी एस यानी कि all India council of sports जिसे अखिल भारतीय खेलकूद परिषद कहा जाता है, इसके पहले चेयरमैन कौन थे जिन्हें इसकी शुरुआत करने का श्रेय भी जाता है? तो ये थे स्वर्गीय मौलाना अबुल कलाम आजाद, जो भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे, वही इसके पहले चेयरमैन थे और इसकी शुरुआत करने का भी श्रेय इन्हीं को जाता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एल एन सी पी ई यानी लक्ष्मीबाई शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय की स्थापना कब और कहाँ हुआ था? जैसा कि आप सबको पता है उन्नीस सौ सत्तावन में ग्वालियर में हुआ था, मध्य प्रदेश में, और उस समय वह विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन से संबद्ध था। और दोस्तों किसके सुझाव पर हुआ था? तो यह ताराचंद कमेटी के सुझाव पर हुआ था और ताराचंद कमेटी 1948 में गठन हुआ था, जिसके सुझाव पर उन्नीस सौ सत्तावन में लक्ष्मीबाई शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय की स्थापना ग्वालियर मध्य प्रदेश में हुआ था। और दोस्तों इस लक्ष्मीबाई शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय के पहले आचार्य पी एम जोसेफ थे, जिन्हें उन्नीस सौ सड़सठ में पद्मश्री भी दिया गया। एंड दोस्तों उन्नीस सौ चौसठ में एल एन सी पी ई को जीवाजी विश्वविद्यालय के अधीन किया गया और उन्नीस सौ तिहत्तर में इसका नाम बदलकर लक्ष्मीबाई शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय का नाम बदलकर लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय रखा गया, यानी एल एन सी पी ई हुआ। और उन्नीस सौ बयासी में इसको ऑटोनोमस यानी स्वायत्त शासी संस्था का दर्जा मिला और 2 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे में यह डीम्ड विश्वविद्यालय में परिवर्तित हो गया और 2008 में यह पूर्ण विश्वविद्यालय का इसको दर्जा मिला। और दोस्तों 2000 में यह युवा एवं खेल मंत्रालय भारत सरकार के अधीन आ गया और इसका एक और शाखा एक और महा त्रिवेंद्रम में खोला गया और 2010 में गुवाहाटी में एल एन I P E खोला गया। ठीक है, एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खेल की कौन सी शाखा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी भारत सरकार को अर्जुन अवार्ड और द्रोणाचार्य अवार्ड के लिए खिलाड़ियों की लिस्ट देती है, नाम देती है? तो यह देती है ए आई सी एस यानी कि All India Council of Sports यानी अखिल भारतीय खेलकूद परिषद, इन सब का भारत सरकार को नाम देती है अर्जुन और द्रोणाचार्य अवार्ड के खिलाड़ियों का लिस्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एडहोक इंक्वायरी कमेटी की स्थापना कब हुई तथा इसके चेयरमैन कौन थे? तो दोस्तों इसकी स्थापना हुआ था उन्नीस सौ अंठावन में, ठीक है, डॉक्टर ए एल श्रीमाली के प्रयास से, और इसका चेयरमैन थे Patiala Naresh Yadvinder Singh. Option number C correct है। जैसा कि दोस्तों एडहोक इंक्वायरी कमेटी जिसे तदर्थ समिति कहा जाता है दोस्तों, और इसके द्वारा एडहोक इंक्वायरी कमेटी के द्वारा 7 मई 1961 को N S N I S Patiala, N S N I S यानी Netaji Subhash national institute, institute Patiala की स्थापना किया गया था। किसके द्वारा दोस्तों? एडहोक इंक्वायरी कमेटी के द्वारा। इसको आप ध्यान में रखिएगा। N S N I S Patiala की स्थापना किसके द्वारा किया गया है, किस कमेटी के द्वारा? एडहोक इंक्वायरी कमेटी के द्वारा। और एन एस एन आई एस की स्थापना कब हुआ है? 7 मई 1961 को पटियाला में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौल कपूर कमेटी में किन दो महत्वपूर्ण व्यक्तियों को नियुक्त किया गया? तो इसमें एम के कौल और एम एन कपूर को नियुक्त किया गया। एंड दोस्तों जैसा कि कौल कपूर समिति की स्थापना 1960 में हुआ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कौल कपूर कमेटी ने अपना कार्य कब शुरू किया? तो यह कौल कपूर समिति 1960 रोम Olympic में अपना कार्य शुरू किया और 1960 रोम Olympic में रोम Olympic खेलों में पर्य-, पर्यवेक्षकों के रूप में गए तथा उन्होंने कई देशों का दौरा किया। अब 1961 में भारत सरकार को अपनी रिपोर्ट सौंपी। जैसा कि दोस्तों कौल कपूर समिति का उद्देश्य है कि Olympic खेलों के पर्यवेक्षण के रूप में दुनिया के खेल संगठनों एवं कार्य प्रणालियों का अध्ययन करता है यह। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुंजरू समिति, कुंजरू कमेटी यानी कि कुंजरू समिति की स्थापना कब हुई तथा इसके पहले चेयरमैन कौन थे? तो दोस्तों कुंजरू समिति की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में हुआ और इसके पहले चेयरमैन हृदयनाथ कुंजरू थे। और दोस्तों यह भारत सरकार को शारीरिक शिक्षा, मनोरंजन व विद्यार्थी अनुशासन जैसे महत्वपूर्ण विषयों पर सुझाव देना इसका उद्देश्य है, इसका कार्य है। ठीक है, और यह अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ तिरसठ में पेश किया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब्दुल कलाम आजाद ट्रॉफी किस सन में शुरू की गई? तो दोस्तों अब्दुल कलाम आजाद ट्रॉफी किस सन में शुरू किया गया? तो यह ट्रॉफी शुरू किया गया उन्नीस सौ छप्पन संतावन में। ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन संतावन में किया गया। यह सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले विश्वविद्यालय को दिया जाता है। किसको दिया जाता है? सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले विश्वविद्यालय को अबुल कलाम आजाद यानी माका ट्रॉफी दिया जाता है। ठीक है, और दोस्तों इसको जो सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करता है उस विश्वविद्यालय को पंद्रह लाख रुपए दिया जाता है। पहले दस लाख था, अब पंद्रह लाख दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजकुमारी अमृत कौर कमेटी स्कीम किस सन में शुरू किया गया? तो राजकुमारी अमृत कौर कमेटी उन्नीस सौ तिरपन में शुरू किया गया। ठीक है, जैसा कि राजकुमारी देश की पहली स्वास्थ्य मंत्री थी और इन्होंने ही राजकुमारी अमृत कौर कमी कोचिंग स्कीम की शुरुआत किया। तो राजकुमारी अमृत कोचिंग स्कीम की शुरुआत कब शुरू हुई? उन्नीस सौ तिरपन में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीसी की शुरुआत कब हुई और किसने की? तो दोस्तों एनसीसी की शुरुआत उन्नीस सौ अड़तालीस में हृदयनाथ कुंजरू के द्वारा शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल फिजिकल एफिशिएंसी ड्राइव की शुरुआत कब हुई? तो इसकी शुरुआत उन्नीस सौ उनसठ साठ में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनएसएस की फुल फॉर्म क्या है? तो एनएसएस का फुल फॉर्म है national service scheme. Next question है, एनएसएस की शुरुआत कब हुई? तो दोस्तों एनएसएस की शुरुआत उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Netaji Subhash national institute of sports NSNIS की शुरुआत कब हुई? तो इसकी शुरुआत सात मई उन्नीस सौ इकसठ को पटियाला में किया गया। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीसी का पूरा नाम बताइए। एनसीसी का पूरा नाम होता है नेशनल कैडेट कॉर्प्स। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो में होगा आपका यूनान का इतिहास, जिसमें स्पार्टा काल, होमर का, होमर काल, स्पार्टा काल, एथेंस काल, रोम काल के बारे में होगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। I hope कि दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आता होगा। दोस्तों जो भी डाउट होगा आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, जो भी कमियां होंगी उसे भी आप कमेंट में बता सकते हैं, और जिस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए वो भी आप बता सकते हैं। अभी अपनी सभी प्रॉब्लम्स को मेरे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। और डेली बेसिस प्रिपरेशन के लिए सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ने के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए, और किसी भी स्टेट का फिजिकल एजुकेशन कंपटीशन के लिए मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। तो दोस्तों बने रहिए मेरे चैनल पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों।
और दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।